सो गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे। तो यार फाइनली हमारे पास आ चुका है Realme का 9i। जी हाँ, Realme ने जो है अपनी 9 सीरीज को लॉन्च कर दिया है। तो 9 सीरीज का जो है ये पहला स्मार्टफोन होने वाला है 9i। तो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि आखिर Realme क्या कुछ ऑफर करता है। ये स्मार्टफोन जो है चौदह हज़ार रुपये की रेंज का स्मार्टफोन है। तो इस रेंज में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। चलिए फटाफट करते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं इसका First look. तो बॉक्स काफ़ी प्यारा सा यहाँ पर 9i लिखा हुआ, बड़ा बड़ा काफ़ी ज़्यादा, और इस साइड जो है realme 9i लिखा हुआ है। काफ़ी सिंपल सा बॉक्स है। चलिए फटाफट इसको ओपन कर लेते हैं। तो बॉक्स खोलते ही हमें सबसे पहले एक और यहाँ पर जो है छोटा सा बॉक्स देखने को मिल जाता है, जहाँ पर इसके अंदर हमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर एक कवर और कुछ यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिए गए हैं, यूज़र मैनुअल वगैरह, और ये है सिम इजेक्टर टूल। और उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है यहाँ पर हमारा स्मार्टफोन, जो कि ये है। काफ़ी प्यारा कलर है ये, प्रिज्म ब्लू है एंड प्रिज्म ब्लैक भी आता है, दो कलर आते हैं इसमें। तो इसको भी रखते हैं साइड में और देखते हैं क्या कुछ देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है एक अडेप्टर, जो कि 33 वाट का काफ़ी हैवी अडेप्टर है, ऐसे पकड़ने में ही लग रहा है। और उसके अलावा हमें देखने मिलती है यहाँ पर type A to type C cable. तो ये हमारा स्मार्टफोन प्रिज्म ब्लू, काफ़ी प्यारा कलर है वैसे, तो काफ़ी अच्छा लुक आता है यहाँ पर। और यहाँ पर जो है Realme की ब्रांडिंग एंड ऊपर की साइड में कैमरा सेटअप। और देखने में यहाँ पर जो बैक है ये ग्लास लगता है, बट ये ग्लास नहीं है, ये जो है प्लास्टिक ही है, ये मैट फिनिश में आता है। तो यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट्स थोड़े से लग रहे हैं, बट इतना कोई ज़्यादा नहीं लग रहा है, आपको कवर तो लगा के रखना ही पड़ेगा। और ये यहाँ पर जो है कवर देखने को मिल जाता है, जो कि ठीक ठाक कवर है। साइड में जो है यहाँ पर आप लोग देखेंगे तो थोड़ा सा मैट फिनिश वगैरह दी गई है, और ऊपर की साइड में जो है नीचे के साइड में ये पूरा जो है ट्रांसपेरेंट है, तो काफ़ी अच्छा कवर भी लगता है। बैक कवर अगर आप लगाते हैं तो कुछ इस तरीके का लुक देखने को मिलेगा आपको। इसकी जो फिटिंग है वो प्रॉपर है, उसके अलावा जो कटआउट्स हैं साइडों के वो भी बहुत ही ज़्यादा प्रॉपर हैं। तो जो कवर है वो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील होता है। और इसका लुक जो है वो Realme की GT जो सीरीज़ है उससे कहीं मिलता जुलता है, तो काफ़ी प्यारा लगता है। यहाँ पर देखिए राइट साइड में तो आपको यहाँ पर जो है पावर की बटन देखने मिल जाती है, उसी के साथ में आपको यहाँ पर देखने मिल जाता है इसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर। उसके अलावा नीचे के साइड में देखें तो यहाँ पर हमें देखने मिलता है स्पीकर, उसके अलावा जो है port, charging port, microphone and यहाँ पर जो है हमें थ्री पॉइंट फाइव एम का ऑडियो जैक भी देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पर हमें देखने मिल जाते हैं वॉल्यूम अप डाउन की, उसके अलावा यहाँ पर देखने को मिलता है हमें स्लॉट, और ये सिम स्लॉट देखने को मिलता है, डेडिकेटेड सिम स्लॉट, जहाँ पर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड एक साथ में लगा सकते हैं। ऊपर के साइड में यहाँ पर दिया हुआ है सेकेंडरी माइक्रोफोन, तो काफी अच्छी चीज है, आपकी नॉइस कैंसिलेशन वगैरह काफी अच्छे से होने वाली है।
ये स्मार्टफोन आता है दो वेरिएंट में, four G B RAM and sixty four G B storage, and दूसरा वेरिएंट जो है वो है six G B RAM and one twenty eight G B storage के साथ में। और इसके अंदर processor जो देखने को मिलता है वो मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स एटी का processor, जो कि काफी पावरफुल processor है। और ये जो है सिक्स नैनोमीटर पर बेस्ड है, तो यहाँ पर जो है बैटरी बैकअप आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है एंड काफी पावरफुल processor इसके अंदर दिया गया है। चलिए बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पर इसके अंदर दी गई है सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की full H D plus L C D panel display. इसके अंदर जो है नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट आपको देखने को मिलता है, चार सौ अस्सी निट्स की इसके अंदर आपको ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी, तो काफी अच्छी ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। आउटडोर आपको यूज करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ में इसके अंदर आपको चार सौ एक की पीपीआई देखने को मिलती है। नो डाउट डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अच्छी है। मैंने बहुत सारे स्मार्टफोन अनबॉक्स किए, बहुत सारे स्मार्टफोन यूज किए और मैंने देखा है कि 400 के ऊपर या फिर 400 के आसपास जिन स्मार्टफोन के अंदर पीपीआई है तो वो स्मार्टफोन की डिस्प्ले जो है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट होती है, बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, कलरफुल होती है। मैंने पर्सनली ऐसा देखा है। तो नो डाउट डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा अच्छी आपको देखने को मिलेगी। और साथ में इस फोन के अंदर हमें देखने मिल जाता है वाइड वाइन एल वन का सपोर्ट। तो आप अगर प्राइम वीडियो या फिर नेटफ्लिक्स यूज करते हैं तो उसके ऊपर आप फुल एच डी में या फिर फोर के तक आप जो वीडियो प्ले कर पाएंगे, देख पाएंगे। और इस फोन के अंदर हमें दी गई है पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी, जहां पर बैटरी बैकअप भी काफी अच्छा आपको देखने को मिलने वाला है। साथ साथ में यहाँ पर इन बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है थर्टी थ्री what का चार्जर, तो आपकी बैटरी भी काफी फास्ट चार्ज होने वाली है, यानी कि जो चार्जिंग टाइम है वो काफी कम लगने वाला है। तो काफी अच्छी चीज़ है कि इन बॉक्स आपको थर्टी थ्री what का चार्जर दिया गया है। और इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है एंड्रॉइड इलेवन। साथ साथ में यहाँ पर जो इसका रियलमी you आई है वो आपको जो है वर्जन टू पॉइंट जीरो देखने को मिलता है। तो काफ़ी अच्छा यू आई है, बट यहाँ पर मुझे काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी लगी कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए था। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे फालतू के एप्लीकेशंस आपको जो पहले से ही देखने को मिल जाते हैं, जिनको आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे कि जोश, ऐसे एप्लीकेशन मैं यूज़ नहीं करता हूँ। तो ऐसे बहुत सारे ऐप आपको देखने को मिल जाएंगे, अगर आप इनको यूज़ नहीं करते तो आपको भी अनइंस्टॉल करना पड़ेगा इनको। बात करते हैं कैमरे के बारे में, तो यहाँ पर जो इसके अंदर आपको बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जहाँ पर मेन कैमरा जो है वो है फिफ्टी एम पी का and two M P, two M P दो और कैमरे आपको देखने को मिलते हैं जो कि फालतू के हैं। कंपनी ऐसे लगाती है, सबको चिपकाती है, क्योंकि यार लुक बनाती है कंपनी, बस लुक के ऊपर सभी लोग मरते हैं कि भाई हमारे फ़ोन के अंदर पाँच कैमरे हैं, छः कैमरे हैं, सात कैमरे हैं, जितने कैमरे दे दो ना उनके लिए कमी है। तो यार मुझे ऐसा पर्सनली अच्छा नहीं लगता है। अगर एक कैमरा भी दे रही है ना, ढंग का कैमरा दे दे तो बहुत ही अच्छा है। फ्रंट में आपको देखने को मिलता है single camera punch hole display के साथ में सिक्सटीन एम पी कैमरा देखने को मिलता है, जो कि सोनी का सेंसर है। तो यहाँ पर काफी अच्छे आप सेल्फी जो है कैप्चर कर सकते हैं। और इस फोन से आप जो है बैक कैमरे और फ्रंट कैमरे दोनों से रिकॉर्ड कर सकते हैं। टेन एटी पी की वीडियो थर्टी एफ पी एस तक, सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन इसके अंदर नहीं दिया गया और ना ही फोर के का ऑप्शन इसके अंदर दिया गया है। सिर्फ और सिर्फ आप जो है ten eighty P video thirty F P S तक रिकॉर्ड कर सकते हैं दोनों कैमरे से, बैक कैमरा और फ्रंट कैमरे से। तो यार ये चीज़ मुझे काफ़ी बुरी लगी कि यार यहाँ पर जो है कम से कम सिक्सटी एफ पी एस देना चाहिए था, नहीं फोर के दिया गया है तो ten eighty P sixty F P S तो देना चाहिए था। यार क्या बताऊं यार, इस बजट रेंज में बहुत सारे स्मार्टफोन हैं जो फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन देते हैं, बट इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ ten eighty P thirty F P S तक का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। बहुत सारे सैंपल्स मैंने कैप्चर किए हैं, आप लोग देख लीजिए। फ्रंट कैमरे से कुछ हैं और कुछ जो है बैक कैमरे से हैं। बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में, तो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर जो है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। मैं बस टच करता हूँ और ये फ़ोन अनलॉक हो जाता है। तो बहुत ही अच्छा इसके अंदर जो है फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, बहुत ही प्रॉपर वर्क करता है। और इस फोन के अंदर मुझे एक और चीज़ अच्छी लगी कि इसके अंदर जो कैमरा बम्प है वो बहुत ही कम है, इतना ज़्यादा निकला नहीं है बाहर की तरफ। तो यार इसका लुक बैक साइड से भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसके वेट की बात करें तो इसका वेट जो है वन नाइन्टी ग्राम का वेट है, तो इतना ज़्यादा भारी स्मार्टफोन भी नहीं है। और अगर आप कवर भी यूज़ करते हैं तब भी आपका स्मार्टफोन इतना ज़्यादा मोटा नहीं फील होगा, काफ़ी अच्छा कवर भी यहाँ पर दिया गया है। और ये कवर बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है, अगर आप कवर ला करके रखते हैं तो आपकी ग्रिप जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है।
क्योंकि यहाँ पर जो है जो साइडें हैं वो दी गई हैं मैट फिनिश में, तो ग्रिप बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। ये कवर वाकई में बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। और इस फ़ोन का हैप्टिक फीडबैक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। काफ़ी सारे मैंने स्मार्टफोन ऐसे देखे हैं उनका हैप्टिक फीडबैक ऐसा होता है कि पूरा फ़ोन हिला के रख देते हैं, पता लगता है कि हाँ यार जो हमारा फ़ोन है वो वाइब्रेट कर रहा है, बट इसका ऐसा कुछ नहीं है। एक्चुअल में लगता है कि हाँ यहाँ पर जो है हैप्टिक फीडबैक है कुछ। और इसके अंदर हमें देखने मिलता है डुअल वाईफाई बैंड, जहाँ पर two point four gigahertz and five gigahertz दोनों को सपोर्ट करता है। तो वाईफाई की स्पीड जो है वो भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है इस फ़ोन के अंदर। और इस फोन को मैं काफ़ी देर से यूज कर रहा था, अभी मुझे एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ मिली कि इस फोन के अंदर आप RAM को एक्सपेंड कर सकते हो, यानी कि RAM को बढ़ा सकते हो। इसके अंदर है फोर जी बी RAM, लेकिन आप चाहें तो इसके अंदर तीन जी बी RAM और बढ़ा सकते हैं। ये फ़ोन करेगा क्या कि आपकी जो स्टोरेज है उसको RAM में कन्वर्ट कर देगा। आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर जाना है सेटिंग के अंदर, अबाउट में जाना है। अबाउट में देखेंगे कि यहाँ पर RAM का ऑप्शन देखने मिलेगा। यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि मेरी RAM जो है फोर जी बी है इस फोन की, उसके अंदर प्लस टू जी बी और है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा, इसको आपको जो इनेबल कर लेना है। यहाँ पर इनेबल करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कि आप कितनी RAM जो है एक्सपेंड करना चाहते हो, एक जी बी या फिर दो जी बी या फिर तीन जी बी। तीन जी बी तक मैक्सिमम एक्सपेंड कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। यार बहुत ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। अब यहाँ पर चूज़ कर लेना आपको, उसके बाद आपको जो बैक आ जाना और फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। उसके बाद जो आपकी RAM बढ़ जाएगी, यानी कि तीन जी बी तक RAM बढ़ा सकते हैं। यार ये ऑप्शन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, लेकिन ये इतना इफेक्टिव नहीं होगा क्योंकि आपकी स्टोरेज को इसने RAM में कन्वर्ट किया है और स्टोरेज जो होती है वो स्लो होती है, RAM बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, इसलिए उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा। लेकिन काफ़ी हद तक आपको ये मदद करेगा अगर आप हैवी टास्क करें अपने स्मार्टफोन के ऊपर, तो बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप भी इसको इनेबल कर लेना। processor काफ़ी पावरफुल है। तो बात आ जाती है गेमिंग की। तो यार गेमिंग यहाँ पर आप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये है कि इस फोन के अंदर ग्राफिक जो है वो उतना पावरफुल नहीं है। तो अगर आप बीजी में प्ले करते हैं तो यहाँ पर ग्राफिक जो सेटिंग आपकी है वो स्मूथ पर हाई पर खेल सकते हैं या फिर बैलेंस के ऊपर खेल सकते हैं, इससे ऊपर नहीं जा सकते। एच डी का ऑप्शन आपको यहाँ पर बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है। आप थर्टी एफ पी एस खेल सकते हैं, सिक्सटी एफ पी एस का भी ऑप्शन आपको इस फोन के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो यार नो डाउट फ़ोन काफ़ी अच्छा है, डिज़ाइन बहुत ही अच्छा है, डिस्प्ले क्वालिटी परफेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियोस, काफ़ी अच्छे अच्छे कंटेंट आप प्ले कर सकते हो। इसके अलावा जो यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी मिल जाती है, थर्टी थ्री वाट का चार्जर भी मिल जाता है, तो फटाफट अपने फ़ोन को चार्ज भी कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा processor देखने को मिल जाता है इस फ़ोन के अंदर, तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी रहने वाली है। जो हैवी टास्क वगैरह करेंगे आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन कहीं ना कहीं इस फ़ोन के अंदर कमी है, बस वो कमी मुझे लगी कैमरे के अंदर। अब कैमरा मैंने ऐसा सोचा नहीं था जैसा कैमरा इसका दिया गया है। कैमरा अच्छा है, ये नहीं कह रहा है मतलब बिल्कुल घटिया कैमरा है, लेकिन मैंने सोचा था कि यार कैमरा जो है थोड़ा सा इंप्रूव किया जाएगा, क्योंकि यार नई सीरीज ला रहा, Realme 9 सीरीज ला रहा, तो इसके अंदर कैमरा इंप्रूव होना चाहिए। बट जो Realme 8i था उसी तरीके से इसका कैमरा है, उससे कुछ भी इंप्रूव नहीं किया गया है। तो यार इस चीज़ से थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो रही है कि यार थोड़ा सा इंप्रूव करना चाहिए था। मैंने ये सोच के भी रखा था कि यार इस सीरीज़ में थोड़ा सा इंप्रूव करेंगे, क्योंकि यार अगली सीरीज़ आती है, कोई अगला मॉडल आता है तो हम यही उससे सोचते हैं कि यार उसमें अच्छी चीज़ें मिलेंगी, बेटर चीज़ें मिलेंगी, लेकिन वो कहीं ना कहीं इसके अंदर डाउनग्रेड कर दिया गया है। डिस्प्ले हो वो भी डाउनग्रेड की गई है। उसके अलावा जो है नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें देख, देखने को मिलता है। जो हमारा एट आई था उसके अंदर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता था।
तो यार वो सेम रेंज में काफ़ी अच्छा फ़ोन है एट आई, लेकिन उससे कहीं ना कहीं इसको डाउनग्रेड किया गया है, तो वो मुझे बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगा। बाकी फ़ोन काफ़ी ठीक ठाक है, डिज़ाइन बहुत अच्छा बनाया गया है और डिस्प्ले क्वालिटी भी ठीक ठाक है, एवरेज है, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो मेरे हिसाब से फ़ोन काफ़ी परफेक्ट है, लेकिन बस थोड़ा सा कैमरे में दिक्कत, तो इसके ऊपर मैं वीडियो लाऊंगा, बहुत ही जल्द वीडियो लाऊंगा कि इसका कैमरा कैसा है, उसके ऊपर पूरी प्रॉपर कैमरा रिव्यू वीडियो आएगी, तो उसको भी आप लोग देख लेना, उसमें सारी चीज़ें आप लोगों को पता लग जाएगी। तो यार बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक be safe and be healthy.